आज नवरात्रि का दूसरा दिन है तो आज हम बनाएँगे साबूदाने के वड़े। बहुत ही सिंपल और आसान रेसिपी है। व्रत में कम तेल वाला खाना सभी पसंद करते हैं तो आज हम बनाएँगे इसे शैलो फ्राई से। तो चलिए इस सुपर टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने साबूदाना लिया है, इसे मैं दो तीन पानी से अच्छी तरीके से धो लूँगी ताकि इसका जितना भी पाउडर है, जो भी स्टार स्टार्च वगैरह निकल जाए। तो इसे अच्छी तरीके से धो लेंगे दो तीन पानी से। और जब ये दो तीन पानी से अच्छी तरीके से धुल जाए ना तो इसे अब दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डालकर इसे मैं एक घंटे से ज़्यादा, यानी कि एक घंटा पंद्रह बीस मिनट में फूलने के लिए रख दूँगी। एक घंटे बाद देखिए अच्छी तरीके से फूल चुका है। तो अब इसमें बॉयल आलू को इस तरीके से मैं कद्दूकस कर दूँगी ताकि जो आलू में लम्स हो ना वो ना पड़े और हमारे जो शेप दे वो बिल्कुल परफेक्ट बने। थोड़ी सी भुना हुआ जीरा, काली मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, इसी तरीके से बारीक कटा हुआ अदरक और इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा भी डाल देंगे। और ये मूंगफली के दाने को मैंने भी पीस लिया था भूनकर, तो इसे भी डालकर अच्छी तरीके से बिल्कुल परफेक्ट पे इस तरीके से डो बना लेंगे। तेल हाथ में लगाएँगे और ये थोड़ा सा बैटर मैं हाथ में इस तरीके से सर्कल की तरह कर रही हूँ। तो आप इसे इस तरीके के शेप में भी फ्राई कर सकते हैं, पर मैं इसमें थोड़ा सा हॉल कर दे रही हूँ। तो ये एक साबूदाना वड़े की तरह शेप ले ले रहा है ना। देखिए कुछ इस तरीके से ये डोनट केक होता है ना, उस तरीके का शेप होगा। मैं ज़्यादा तेल में नहीं करूँगी, कम ही तेल में करूँगी और इस एक एक करके इसे मैं डाल दूँगी। और जब ये फ्राई होने लग जाएँगे ना तो धीमी धीमी आंच में तो बिल्कुल क्रिस्पीनेस के साथ ये बनेंगे। और देखिए ये तलने स्टार्ट भी हो गए हैं। तो मैं इसे इस तरीके से कांटेदार से ना हिला रही हूँ ताकि ये टूटे ना, और जब ये पलटे ना तो बिल्कुल परफेक्ट पलटे। देखिए इसका कलर एक तरह से पककर इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो कंटिन्यू मैं इस चारों को इसी तरीके से हिला दे रही हूँ और ये दूसरी साइड भी पक रहा है। तो जब इसका कलर कुछ इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए ना, तब तक इसे हमें पकाना है। और चलिए इसे नेक्स्ट प्रोसेस के लिए चलते हैं। तो सर्विंग प्लेट में जब मैं इसे डाल रही तो देखिए इसका क्रंचपन बहुत ही अच्छा। और इसे आप दही के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे ना तो इसका टेस्ट तो डबल हो जाएगा। और कम तेल में हेल्दी को हेल्थ कॉन्शियस वाली रेसिपी है तो हर कोई खाना इसे पसंद करेगा। तो देर किस बात की, इस रेसिपी को आप इस तरीके से बनाइए, खाइए, खिलाइए और, और मेरे चैनल को ना ढेर सारा प्यार दीजिए और सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.